अनुराग कश्यप, एक फिल्म निर्देशक, पार्ट ताइम एक्टर और अपनी बातों को साफ तरीके से बिना लाग लपेट सभी के सामने रखने वाला इंसान। जरूर किया था। इसके कुछ दिन बाद ही अनुराग कश्यप पर एक और एक्टर ने कुछ और गंभीर आरोग लगाये हैं। रूपा दत्ता ने फेस्बुक पोस्ट लिखा और ट्वीट भी किया। इन सोचल मीडिया पोस्ट में उन्होंने फेस्बुक मेसेंजर चैट के कुछ स्क्रीनशॉट पोस्ट किये। रूपा दत्ता ने बताया कि ये उनकी अनुराग कश्यप के साथ भी बातचीत के कुछ स्क्रीनशॉट्स हैं। रूपा ने ये भी साफ किया कि ये बातचीत 2014 में हुई थी। 2014 यानि वो वक जब अनुराग कश्यप एक impactful director के रूप में इंडस्री में स्थापित हो चुके रूपा दत्ता ने चैट सामने रखते हुए इस कथित बातचीत के आधार पर फेस्बुक पर लिखा कि अनुराग की घटिया बातों की वज़े से ही उन्होंने अनुराग से बात करनी बंद कर दी थी। और साथ ही अनुराग कश्यप की नजरों में किसी भी औरत की कोई इ इज़त नहीं है यह भी रूपा ने कहा यहां हम आपको यह भी बताते चलते हैं कि एक अक्टर होने के अलाभा रूपा दत्ता पश्चिम बंगाल करनी सेना की प्रदेश अध्यक्ष भी हैं इतना ही नहीं रूपा दत्ता को न्यूज नेशन ने भी अपने शो में बुलाय और यहां रूपा ने अनुराग पर ये भी आरोप लगाए कि अनुराग कश्चिम ड्रग्स लेते हैं और अपने आर्टिस को भी ड्रग्स अप्लाइ करते हैं और इस सारे मामले की जाँच NCB को करनी चाहिए सनद रहे कि ड्रग्स वाले आरोप भी ऐसे समय में लगाय जा रहे हैं जब ड्रग्स, NCB, जाँच वगेरा ऐसे कीवर्ड्स हैं जिनके पीछे मीडिया हाथ धोकर पड़ा हुआ है और अपनी न्यूज में इन्हें प्रमुकता से जगे दे रहा है दीपक चोरशे से बात करते हुए रूपादत्ता ने ये भी बताया कि वो कभी अनुराख कश्रप से मिली नहीं है और ये सारे दावे सिरफ फेस्बुक पर हुई बातचीत के आधार पर ही कर रही है है ये बिल्कुल सही हो सकता है क्योंकि ये आदमी का बात करने का तरीका सही नहीं है इसको सफश्ट करने के लिए मैंने ट्वीट भी किया था और मैंने अपने तरीक को में नहीं करत हुए और और वह इस चीध तो उस टामने आखे कि तो मुझे लगता है। नीज टालेंटै डीरेक्टर जो वह सामने आ रहा है। तो उस लिहाल मैंने उसे बात किया। और मेरा दोस्त भी नहीं है। पहली बात है अनुराग ना मेरा दोस्ते ना मैं ऐसे कभी फिजिकली कभी मिली हूँ तो मैंने बोला उसको कि तुम एक अच्छे डिरेक्टर हो तो तुम अच्छे काम करो आगे तुम इस तरीक से बाते क्यों करते हो तुमारे बात करने का तरीका सही नहीं है अब हम यहां आपके सामने इस बातचीत की सक्चाई रखेंगे जो की कथित तौर पर अनुराग और रूपादत्ता के बीच हुई असल में रूपा ने जो स्क्रीन शॉट्स शेयर किये हैं उसमें यूजर का नाम अनुराग सफर दिखाई देता है और यहीं से और न्यूज को रूपा के दावो पर शक हुआ हमने जब यह आईडी फेस्बुक पर ढूणने की कोशिश की तो बगएर किसी मुश्किल हमें यह प्रोफाइल मिल गई एक ट्वीट करते हुए इसने बताया था कि वो फिल्म डिरेक्टर अनुराग कश्चप नहीं है और साथ ही गुजारिश भी की थी कि उसे डिरेक्टर समझ कर लोग परेशान न करें इसके लाबा फेस्बुक पर भी 2016 में एक पोस्ट के नीचे कमेंट कर से हुए इसने साफ किया था कि वो डिरेक्टर अनुराग कश्चप नहीं है हमने देखा कि फेस्बुक और ट्विटर पर कई लोगों को ये घलत फहमी सालों से होती आ रही है फरवरी 2010 में एक फेस्बुक पेज ने अनुराग कश्चप की बजाए अनुराग सफर को टैग किया था यहाँ एक बेहत जरूरी और गौर करने वाली बात है फरवरी 2010 के पोस्ट को जब आप देखते हैं तो वहाँ टैग किया गया नाम अनुराग कश्चप दिखता है लेकिन उस पर क्लिक करने पर अनुराग सफर की प्रोफाइल खुलती है ऐसा इसलिए है क्योंकि इस यूजर में अपनी प्रोफाइल का नाम अनुराग कश्चप रखा हुआ था एक फिल्म की तारीफ करते हुए एक फेस्बुक यूजर में अनुराग सफर को टैग किया था जबकि उसे अनुराग कश्चप को टैग करना था जब हमने पिछली तारीखों में इस यूजर को किये गए ट्वीट्स ढूनने की कोशिश की तो मालूम पड़ा कि 2010 से पहले इसने अपने ट्विटर हैंडल को अनुराग कश्चप 07 रखा था और बाद में ये हैंडल बदल दिया गया था इसके साथ ही 15 सिकंबर 2010 को ट्वीट करके इसने भी बताया था कि वो डिरेक्टर अनुराग कश्चप नहीं है और ट्नीज ने अनुराग कश्चप से बात भी किया अनुराग ने बताया कि रूपा का दावा पूरी तरह से घलत है और फेस्बुक पर अनुराग की आईडी वेरिफाइड है यानि नीले टिक वाली है कुल मिलाकर अनुराग कश्चप पर ये आरोग एक ऐसे हैंडल की वज़े से लगे हैं जिसने अपने नाम में कभी कश्चप जोड़ा हुआ था बाद में इसे बदल दिया गया और यूजर ने बार बार सफाई भी दी थी कि वो फिल्म डिरेक्टर अनुराग कश्चप नहीं है लेकिन इन सभी तथ्यों को नजरंदाज करते हुए अनुराग कश्चप वो इनसान है जो लगातार लोगों को अपना शिकार बनाता रहा है अनुराग करते हुए